हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी कंप्यूटर की सीरीज चल रही है, जिसमें मैं बहुत सारे क्लास ला चुका हूँ कंप्यूटर की ऑलरेडी। अगर आपने नहीं देखे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस वीडियो के एंड होने के बाद प्लेलिस्ट से जाके सारी क्लासेस को देख ले, क्योंकि सारी क्लासेस एक दूसरे से इंटरलिंक है, ठीक है। तो प्रीवियस क्लास मैंने करवाई थी इंटरनेट एंड इट्स सर्विसेज की, ठीक है। तो उसमें मैंने इंटरनेट काफी हद तक सारी चीजें बता दी थी, कुछ रह गई थी चीजें, वो थी इसकी सर्विसेज। तो मेनली जो हमें सर्विसेज पढ़नी है, जिससे ज्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, वो है ईमेल एंड E-banking. तो आज हम डिटेल में बात करेंगे ईमेल के बारे में कि ईमेल क्या होता है और E-banking के बारे में, ठीक है। तो हमारे क्लास में आपको पेड कंटेंट भी मिलेगी, ठीक है, वो भी फ्री में, और आपको मिलता है कंटेंट बाइलिंगुअल में, मतलब क्या है कि कंटेंट हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में होती है। साथ ही साथ मैं आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन वन लाइनर फॉर्म में दे देता हूँ, और लास्ट में मैं एक क्वेश्चन का सेशन रखता हूँ जिसमें मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन उस टॉपिक के जो बनते हैं वो मैं आपको करवाता हूँ। तो ये एक कंप्लीट क्लास है आपके लिए कंप्यूटर के लिए, ठीक है। तो आइए बिना देरी के शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं कि क्या खास है आज के क्लास में। तो आगे बढ़ने से पहले बात कर लेंगे हम लोग टेबल ऑफ कंटेंट की कि आज के क्लास में क्या-क्या डिस्कस होने वाली है चीजें, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ईमेल के बारे में कि ईमेल होता क्या है, ठीक है, कैसे उसको कंपोज करते हैं, ठीक है। तो उसके बाद बात करेंगे कि how to compose an email, ठीक है, कंपोज कैसे करते हैं, फिर उसके फीचर्स क्या-क्या होते हैं ईमेल के, जैसे इनबॉक्स हो गया, ड्राफ्ट हो गया, ट्रैश हो गया, बिन हो गया, तो ये सब क्या होते हैं, इन सब के बारे में डिटेल में जानेंगे, ठीक है। फिर बात करेंगे E-banking के बारे में कि इंटरनेट बैंकिंग क्या होती है, इसके क्या फायदे हैं, कौन-कौन से टाइप होते हैं, सारी चीजें डिटेल में बात करेंगे। फिर आपको मिलेगा previous year question one liner form में, ठीक है। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा क्वेश्चन एंड आंसर के सेशन, जिसमें मैं आपको 10 सेकेंड दूंगा और आपको उसी में फटाफट आंसर करने होंगे और क्वेश्चन बेस्ड होंगे आज की क्लास में, तो क्लास में ध्यान देना, ठीक है, ताकि आपके सारे क्वेश्चन सही हो जाए, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं अपने क्लास को बिना देरी के। तो सबसे पहले जानते हैं कि ईमेल होता क्या है, ठीक है। तो ईमेल एक इलेक्ट्रॉनिक मैसेज है, ठीक है। जो भी आप मैसेज इलेक्ट्रॉनिकली किसी को भेजते हैं इंटरनेट की हेल्प से, उसी को बोलते हैं ईमेल, ठीक है। तो ईमेल क्या है, इलेक्ट्रॉनिक मेल है। And email address consist of two main part, ठीक है। तो किसी का भी एक ईमेल एड्रेस होता है, जिनको भी आपको, जैसे कि पहले चिट्ठी भेजते थे तो क्या होता था कि आपको जिसको भेजना है उसका एड्रेस देना पड़ता था, ठीक है। और साथ ही साथ क्या अटैच होता था, आपका एड्रेस। अगर मान लीजिए कि उसके पास चिट्ठी नहीं पहुंची तो वापस आपके पास आएगी। तो ईमेल भी वैसा ही काम करता है इलेक्ट्रॉनिकली, ठीक है। तो जिसको भी आपको भेजना होगा ईमेल, तो आपको उसका एड्रेस डालना पड़ेगा टू में, ठीक है। और एक एड्रेस फ्रॉम में जो होता है वो आपका खुद ब खुद अटैच हो जाता है, ठीक है।
तो ईमेल मेनली दो पार्ट्स होते हैं, किसी भी ईमेल एड्रेस में दो पार्ट होते हैं। सबसे पहला होता है यूजर नेम, ठीक है, उसके बाद होता है सर्वर का डोमेन, डोमेन नेम, और उसके बाद होता है एट द रेट, ठीक है, उन दोनों के बीच में क्या होता है, एट द रेट। जैसे कि ये देखो, ये है दीपांशु राज 1997, ये मेरा ईमेल एड्रेस है। तो सबसे पहले क्या है, मेरा यूजर नेम है जो मैंने यहाँ पे रखा था, ठीक है, उसके बीच में क्या है, एट द रेट है, उसके बाद मैंने जिसका डोमेन यूज किया, जिसका सर्वर यूज किया, जैसे जीमेल का किया तो जीमेल है, उसके बाद क्या लगा है तो डॉट कॉम। तो ऐसे ही एक ईमेल एड्रेस क्रिएट होता है, ठीक है। ध्यान रखना कि जब ईमेल एड्रेस क्रिएट करते हो तो सबसे पहला कैरेक्टर स्मॉल में हो सकता है, कैपिटल में हो सकता है, नंबर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन स्पेशल कैरेक्टर सबसे पहले स्टार्ट नहीं होगा। जैसे कि अंडरस्कोर हो गया, एट द रेट हो गया, तो ये सब चीजें से ईमेल एड्रेस आपका स्टार्ट नहीं होगा, तो नहीं बनेगा, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, जानते हैं मैनेजिंग एंड ईमेल अकाउंट। तो ईमेल अकाउंट को कैसे मैनेज करते हैं, ठीक है। तो email management involves the systematic control of quality and quantity of electronic message that are sent from within and received by an organisation, ठीक है। तो ईमेल मैनेजमेंट में क्या होता है कि सिस्टमेटिकली हम कंट्रोल करते हैं किस चीज की ईमेल जो आप भेज रहे हो मैसेज, उसकी क्वालिटी कैसी है, ठीक है, क्वांटिटी कैसी है। ऐसा नहीं कि आपको थोड़ी सी बात करनी, इंपॉर्टेंट बात कहनी है आप वो लिखो, ऐसा नहीं कि आप इंपॉर्टेंट बात कहने के बजाय पूरा स्टोरी टाइप कर रहे हो, ठीक है। तो क्वांटिटी ज्यादा हो गया लेकिन उसकी क्वालिटी क्या हो गई, कम हो गई। तो हम सबसे मेन फोकस रखते हैं उसकी क्वालिटी और क्वांटिटी पे कि हमारा मैसेज कैसा होना चाहिए, जिसको भी हम भेज रहे हैं उस पर अच्छा इंपैक्ट पड़े, ठीक है, या फिर किसी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा रिसीव किया जा रहा है तो उस पर अच्छा इंपैक्ट पड़े, क्योंकि हमारे मैसेज में क्या होना चाहिए, क्वालिटी होनी चाहिए और क्या होनी चाहिए, क्वांटिटी, ठीक है। तो क्वांटिटी कम भी हो लेकिन क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। Emails allow user to send information in letter format, ठीक है। तो जैसे मैंने बताया कि ये एक इलेक्ट्रॉनिक्स लेटर है, तो ईमेल यूजर को क्या प्रोवाइड करता है कि आप अपने मैसेज को भेज सकते हो किस फॉर्म में, तो लेटर के फॉर्म में भेज सकते हो। तो उसमें क्या क्या इंक्लूड होगा, आप इसमें टेक्स्ट भी भेज सकते हो, कुछ डॉक्यूमेंट भेजना हो, पीडीएफ फाइल अटैच करने हो, टेक्स्ट फाइल अटैच करने हो तो आप वो भी भेज सकते हो, मल्टीमीडिया फाइल्स भी भेज सकते हो, जैसे ऑडियो भेजना हो, फोटोज भेजना हो, वीडियो भेजना हो, तो तमाम चीजें आप किसी को भेज सकते हो इंक्लूड करके, अटैच करके अपने ईमेल में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जानते हैं कि how to compose an email, email कैसे कंपोज करें, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जीमेल पे जाना है, ठीक है। आप जब जीमेल सर्च करोगे, ठीक है, अगर आपका ईमेल आईडी होगा तो कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा जब आप उसको क्या करोगे, ओपन करोगे, ठीक है। तो ओपन करोगे तो उसमें इनबॉक्स, स्टार मैसेज, ऐसे ड्राफ्ट करके बहुत सारी चीजें आपको देखने को मिलेगा। फिर जब आप टॉप लेफ्ट साइड में जाओगे तो वहां पे एक होगा कंपोज ईमेल, ठीक है। तो आपका जो स्क्रीन का लेफ्ट साइड होगा, ठीक है, तो वहां पे होगा एक प्लस का आइकन बना होता है, ठीक है, कुछ ऐसा बना होता है, वहां पे लिखा होता है कि कंपोज ईमेल, तो उस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और टू वाले फील्ड में वहां पे टू दिखेगा, ठीक है। तो टू में क्या करना है, आपको जिसको भेजना है उसका एड्रेस डालना है और फ्रॉम में आपका एड्रेस खुद ब खुद आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद होगा सब्जेक्ट। जैसे आप लेटर लिखते थे ना, तो वैसे कि सब्जेक्ट क्या है, तो सब्जेक्ट में क्या करते हो आप, छोटा सा ओवरव्यू दे देते हो कि मैं पूरा कंटेंट किस चीज पे लिखना चाह रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद आप इस खाली एरिया में अपने मैसेज लिख सकते हो कि हाय I am this, ठीक है, दिस दैट, जो भी आपको लिखना है सारी बातें आप इसमें आराम से फिल कर सकते हो, ठीक है। या फिर आपको कुछ अटैच करना हो तो आप यहाँ से जाके अटैच कर सकते हो, ठीक है। ड्राइव से कोई चीज डालनी है वो डाल सकते हो, फोटो, लिंक, ठीक है, इमोटिकॉन्स, ठीक है, स्माइली वगैरह। आप चाहते हो कि इसमें स्माइली पेस्ट करनी है, ठीक है, तो आप यहाँ से स्माइली वगैरह भी पोस्ट कर सकते हो, ठीक है। और अपना मैसेज जब क्रिएट कर लो तो उसके बाद आपको यहाँ नीचे दिख रहा है ना सेंड बटन, तो उस पर क्लिक करोगे तो क्या हो जाएगा, वो मैसेज सेंड हो जाएगा, जिसका भी एड्रेस डालोगे उसके पास मैसेज चला जाएगा, ठीक। चलिए आगे बात करते हैं। तो जब आप मैसेज क्रिएट करते रहोगे तो टू के बगल में आपको दो चीज देखने को मिलेगा, एक देखने को मिलेगा बीसीसी एंड सीसी। तो आखिर ये चीज है क्या, बीसीसी क्या है और सीसी क्या है? तो बीसीसी मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ठीक है। तो ब्लाइंड मतलब अंधा है, तो मतलब क्या है, कुछ चीजें ये हाइड कर देता होगा, ठीक है। जैसे ब्लाइंड पीपल होते तो उनको सारी चीजें नहीं दिखती है, ठीक है। तो ब्लाइंड कार्बन कॉपी मतलब कुछ चीजें तो हाइड करती होगी, और सीसी का मतलब है कार्बन कॉपी, ठीक है। तो through BCC and CC we can include more people as recipient in an email, ठीक है। तो आप चाहते हो कि एक ईमेल आपने बना लिया, अब ये तो नहीं है कि आप हर किसी का आईडी डाल डाल के उनको भेजो, ठीक है। अगर आपको 50 लोगों को, 20 लोगों को भेजना होगा तो आपके लिए हेक्टिक टास्क होगा, तो इसलिए आया बीसीसी एंड सीसी, ठीक है। तो सीसी जब सीसी में किसी का आईडी डालोगे, ठीक है, कार्बन कॉपी उनके पास पहुँच जाएगा। जैसे कि आप कार्बन यूज करते थे ना, लिखते थे कुछ भी तो एक कॉपी बन जाता था, तो शॉपकीपर आपको कार्बन कॉपी देता था। तो कार्बन कॉपी पे क्या होता है, आपको एग्जैक्ट चीजें दिखती है कि शॉप कौन था, किसने साइन की, सारी चीजें दिखती है आपको। जो भी पहले कॉपी पे होता है उसी का एक कार्बन कॉपी हूबहू डुप्लीकेट चीजें मिल जाती है, ठीक है। तो आप चाहते हो कि किसी को मैंने जो सारे मैसेज लिखे किसको किसको भेजे वो देखे यूजर, तो आप उसको सीसी में रख दो, ठीक है। अगर आप चाहते हो किसी को कि यूजर के पास मैसेज तो पहुँचे लेकिन मैंने कितने लोगों को मैसेज किया है वो ना पहुँचे, तो आप उसको बीसीसी में डाल दो। जैसे मान लो कि आपका फ्रेंड का ग्रुप है, ठीक है, आपने कुछ मैसेज डाले, ठीक है, उसमें लड़कियाँ भी दोस्त थी और आपको अपनी गर्लफ्रेंड को भी भेजना था, ठीक है, तो जिनको भी भेजना था आपने सबको सीसी में रखा और अपनी गर्लफ्रेंड को क्या किया, बीसीसी में रख दिया, ठीक है। क्यों रखा? कि उसको ये नहीं दिखेगा कि आपने किस किस को ईमेल भेजा है, उसको ईमेल जाएगा लेकिन ये नहीं पता चलेगा कि आपने किस किस कॉन्टैक्ट को ईमेल भेजा है, ठीक है। तो ये बीसीसी आपको क्या देता है, एक सुरक्षा प्रोवाइड कराता है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, हिंदी वाले छात्रों के लिए हिंदी में देख लेना।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं फीचर्स ऑफ ईमेल। ईमेल के क्या-क्या फीचर्स होते हैं, ठीक है। तो जब सबसे पहले ऑन करोगे, ठीक है, जैसे यहाँ पे देख पा रहे होंगे कंपोज का, जहाँ पे वहां पे मैंने बताया था, तो सबसे पहले आपको दिखेगा इनबॉक्स। तो इनबॉक्स वो जगह है जहां पे आपके सारे मेल रिसीव होते हैं, ठीक है। आपको कोई मेल भेजता है तो आपका मेल आके कहाँ पे अटकता है, इनबॉक्स में। तो आप इनबॉक्स से जाके अपने मेल को, सारे लिस्ट मेल को देख सकते हो, ठीक है। जैसे ये देख पा रहे हो कितने सारे मेल्स हैं, तो आप उसको रीड कर सकते हो, ठीक है। तो ईमेल जो लिस्ट होंगे तो उसमें सेंडर का एड्रेस दिखाएगा आपको, और क्या दिखाएगा, सब्जेक्ट दिखाएगा, ठीक है। तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा ईमेल मुझे पढ़ना है, कौन सा नहीं पढ़ना है, किसको स्किप करना है, क्योंकि आपको वहां पे सब्जेक्ट दिखाता है कि आखिर ईमेल में कंटेंट क्या है, तो आपको जो भी पढ़ना है, ठीक है। और डेट भी दिखाता है कि कब रिसीव हुआ है, ठीक है। तो सारी इंपॉर्टेंट चीज आपको देखने को मिल जाती है, फिर आप ईमेल पे क्लिक करके उसको रीड कर सकते हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है सिग्नेचर। जैसा कि होता था कि आप कोई लेटर भेजते थे, कोई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट, क्या करते थे, नीचे अपना हस्ताक्षर कर देते थे, ठीक है। तो जीमेल आपको ये प्रोवाइड कराता है कि आप डिजिटली अपना सिग्नेचर इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले आपको सेटिंग में जाके अपने सिग्नेचर को इनेबल करना होगा और वहां पे सिग्नेचर के जगह पे आपको अपना नाम लिखना पड़ेगा, या आप सिग्नेचर अपलोड भी कर सकते हैं, बहुत सारे फीचर है। या आप वहां पे, जैसे मेरे पास पेन टैब है तो मैं उससे जाके अपना सिग्नेचर, जो ओरिजिनल सिग्नेचर है उसको भी क्या कर सकता हूँ, ड्रॉ कर सकता हूँ, ठीक है। तो एक बार आप सिग्नेचर फीड कर दोगे, सिग्नेचर के साथ आप चाहते हो कि मेरा कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन हो, जैसे कि फोन नंबर हो या कोई वेबसाइट हो या फिर कोई प्रोफेशनल टाइटल हो, वो भी जाए तो आप सारी चीजें क्या कर सकते हो, उसमें इंक्लूड कर सकते हो। तो जब उसको इनेबल कर दोगे तो आप जो भी मैसेज भेजोगे, जो भी आपने ईमेल भेजे हुए, तो ईमेल के लास्ट में आपका सिग्नेचर चला जाएगा, ठीक है। जैसे देख पाएंगे सेटिंग से जाकर आप सिग्नेचर में जाना, ठीक है, तो वहां पे आएगा माई पिक्चर, ठीक है। तो वहां पिक्चर भी आप कोई सिग्नेचर आपने अपलोड किया वो भी डाल सकते हो, ठीक है। यहाँ पे क्रिएट न्यू जाके अपना सिग्नेचर क्या कर लो, नया बना लो और उसको इंक्लूड कर लो, ठीक है। देख पा रहे हैं यहाँ पे क्या कह रहा है कि when I send a message to new person add them to other contact so that I can auto complete the them next time, ठीक है। तो सिग्नेचर को ऑटो कर सकते हो, ठीक है, ऑटोमेटिक जिसको भी आप भेजते हो उसको ऐड कर सकते हो, ठीक है, सिग्नेचर। चलिए नेक्स्ट बात कर लें। नेक्स्ट है अटैचमेंट, ठीक है। अटैचमेंट में क्या कर सकते हो आप, यहाँ पे देख पा रहे हो, जैसे ईमेल क्रिएट करोगे सबसे नीचे दिखेगा ऐसे पिन टाइप का, ठीक है, ये आपको पिन बना हुआ दिखेगा, तो इसको बोलते हैं अटैचमेंट। तो अटैचमेंट से आप क्या कर सकते हो, अपने डॉक्यूमेंट्स को जो भी आपके सिस्टम में है या मोबाइल में है उसको अपलोड कर सकते हो। कोई पिक्चर हो गया, ठीक है, कोई वॉइस नोट हो गया या कोई वीडियो हो गया, आप चाहते हो कि उसको ऐड करना है तो आप वहां से ऐड कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे जो आइकन बना है ये ड्राइव का बना है, जैसे गूगल ड्राइव पे आपने कोई चीजें रखी है पहले से फोल्डर बना के, तो आप उसको डायरेक्टली यहाँ से इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। आप अपने टेक्स्ट फॉर्मेट को सही कर सकते हो, जैसा आपको टेक्स्ट लिखना है, बोल्ड, इटैलिक, कर्सिव, जैसे भी करने हैं आपको, जैसे कलर में लिखने हैं, ठीक है, बुलेट बना के लिखने हैं, लेफ्ट अलाइन, राइट अलाइन, जैसे भी आपको बनाने हैं, सारे ऑप्शन आपको मिलने को मिल जाएंगे, ठीक है।
साथ में आपको कोई स्पेशल सिंबल इंक्लूड करने हैं, जैसे डॉलर का साइन हो गया, रुपी का साइन हो गया, तो आप उसको भी कर सकते हो, ठीक है। या आप डायरेक्टली कोई पिक्चर, आपके कैमरा इनेबल होगा तो आप डायरेक्ट पिक्चर क्लिक करके इसमें डाल सकते हो, या फिर आपको कोई वेबसाइट है आपका या वो यूट्यूब चैनल आप चाहते हो वो भी इंक्लूड कर दे तो आप वो भी लिंक इंक्लूड कर सकते हो। या फिर आपको कोई इमोजी इंक्लूड करना है, ठीक है, तो इमोजी क्यों इंक्लूड करते हैं, ताकि हमारा मैसेज और भी अच्छा दिखे, ठीक है। जैसे अगर आप अपनी गर्लफ्रेंड को लिख रहे हो, फ्रेंड को लिख रहे हो, तो भर भर के इमोजी उसमें इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करें। नेक्स्ट है ड्राफ्ट में। तो ऐसा होता है कि जब आप ईमेल क्रिएट करते हो लेकिन आपका मन बदल जाता है, आप सोचते हो कि नहीं यार अभी नहीं सेंड करना चाहिए, आप उसको सेंड नहीं करते हो, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि वो डिलीट हो जाएगा, हट जाएगा, ताकि आपको फिर से टाइप करने पड़े सारे मैसेज। तो आप जिसको नहीं सेंड करोगे तो वो क्या होगा, ड्राफ्ट में जाके सेव हो जाता है। या फिर आप ईमेल कंपोज करते रहते हो, ठीक है, और आपका मन बदल गया कि नहीं अभी नहीं भेजना है, अभी मैंने ईमेल पे और भी वर्क करने और भी कुछ इंक्लूड करना है, तो आप उसको सिंपली क्या कर सकते हो, सेव एज कर सकते हो। सेव जैसे ही करोगे तो वो ड्राफ्ट में जाके सेव हो जाएगा और बाद में आप चाहते हो कि ड्राफ्ट से उसको भेजे, ठीक है, तो आप उसको भेज सकते हो फर्दर। नेक्स्ट है स्पैम। तो ऐसा होता है कि जरूरी नहीं कि आपको अच्छे अच्छे लोग ही मैसेज करें, ऐसा होता है कि बहुत सारे वेबसाइट होते हैं जो आपको जंक फाइल देता है, मतलब क्या है, कचरा भेजता है, ठीक है, जिसकी आपकी जरूरत नहीं है। उसमें क्या करता है कि वायरस हो गया या कोई स्कैम हो गया, वो सारी चीजें भेजता है। तो क्या करता है, ईमेल का इंटरफेस उसको खुद ब खुद डिटेक्ट करके उसको स्पैम वाले फोल्डर में डाल देता है, ठीक है। These email will usually filter as suspicious email in our spam folder, ठीक है। तो स्पैम फोल्डर में उसको सस्पिशियस रखता है। अगर आपका इजाजत होगा, आप चाहते हो कि उसको जाके देखो तो स्पैम फोल्डर में जाके उसको देख सकते हो, क्योंकि बहुत सारा वेबसाइट होता है जिसको ऑथराइज नहीं होता है, ठीक है, तो वो जब आपको मेल भेजेगा तो वो स्पैम में चला जाएगा, ठीक है। तो वहां से आप संदिग्ध जो भी होते हैं जिस पे आपको लगे कि नहीं ये सस्पिशियस ईमेल है, तो वो आपका स्पैम में चला जाएगा। वहां से आप उसको इग्नोर कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, बजाय उसको ओपन करने के, ठीक है, क्योंकि उसमें वायरस होगा, अगर आप ओपन करोगे आपके सिस्टम में वायरस चला जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात कर ली। नेक्स्ट है ट्रैश। ट्रैश मतलब क्या होता है, कचरा, ठीक है। तो मान लो कि आप कोई ईमेल क्रिएट कर रहे थे, आपने ईमेल बना लिया और ऐसा हो कि जब आप उसको रिव्यू कर रहे हो तो आपको लग रहा है कि यार इसमें तो मैंने बहुत गलती कर दी, अब मैं इसको एक एक सुधार तो सकता नहीं, इससे बढ़िया है कि मैं फ्रेश न्यू बना लूँ। तो आप क्या करते हो, उस ईमेल को ड्राफ्ट में भी सेव ना हो तो क्या करते हो, उसको ट्रैश में भेज देते हो। जैसे ही डिलीट करते हो वो ट्रैश में चला जाता है और कुछ पीरियड का समय देता है, जैसे तीस दिन का, पंद्रह दिन का, आप जैसे ही टाइम सेट कर दो तो उसके बाद क्या होता है, ईमेल परमानेंटली डिलीट हो जाता है। उसको स्टोर करके रखने का मतलब ये है कि कुछ दिन के लिए स्टोर करता है कि ऐसा होता है कि कभी-कभी आपको लगे कि ये ईमेल ट्रैश था, मैंने अच्छा नहीं बनाया था, ठीक है, और आपने उसको क्या किया, डिलीट कर दिया, तो वो आपके ट्रैश में जाके स्टोर हो गया। लेकिन होता है कुछ दिन बाद आपको लगे कि नहीं यार वो ईमेल तो मेरा बहुत अच्छा था, मुझे चाहिए कि थोड़ा सा और उस पर वर्क करना है, उसको रीस्टोर कर सकते हैं, तो आप ट्रैश से जाके रीस्टोर कर सकते हो। तो एक लिमिटेड टाइम होता है, उसके बाद क्या होता है, परमानेंटली डिलीट हो जाता है मैसेज, ठीक।
उसके बाद है आर्काइव। तो आर्काइव क्या करता है, this removes email from inbox but doesn't delete them, ठीक है। तो ऐसा होता है आर्काइव में आप कैसे किस ईमेल को रख सकते हो कि मान लो कि आपकी गर्लफ्रेंड ने आपको ईमेल कर दिया, ठीक है, आपकी क्रश ने ईमेल किया और आपके पापा चाहते हैं कि मैं आपका ईमेल आईडी यूज करूं, ठीक है, तो आप क्या करोगे, ऐसा तो नहीं है कि इनबॉक्स में वो दिखता रहेगा ईमेल, जैसे ही आपके पापा ऑन करे आए कि दिस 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 बाबू जान लिखा था मैसेज, पापा ने पढ़ लिया तो आपकी क्या हो जाएगी, अच्छे से पिटाई हो जाएगी। तो आप क्या करो, सिंपली उस मैसेज को क्या करो, आर्काइव कर दो। जैसे ही आर्काइव करोगे तो वो इनबॉक्स से हाइड हो जाएगा, लेकिन आप आर्काइव वाले सेक्शन में जाके फिर से उस ईमेल को क्या कर सकते हो, पढ़ सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है फॉरवर्ड का, ठीक है। तो ऐसा होता है कि आपको कोई मैसेज आया, कोई आप कॉलेज में पढ़ते हो, आपको किसी टीचर ने मैसेज किया और आप क्या थे, उस क्लास के मॉनिटर थे, तो टीचर ने आपको क्या कहा कि ऐसा करो कि आप, आप इस मैसेज को सारे क्लास वाले को फैला दो, ठीक है, मेरे पास सबके कॉन्टेक्ट नहीं है या मेरे पास टाइम नहीं है। तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, उस मैसेज के नीचे जब जाओगे, ठीक है, मैसेज रीड करोगे तो नीचे आता है फॉरवर्ड का ऑप्शन, ठीक है, रिप्लाई भी आता है, रिप्लाई ऑल भी आता है और फॉरवर्ड भी आता है, ठीक है। तो आप फॉरवर्ड पे सिंपली क्लिक करके आगे मैसेज को फॉरवर्ड कर सकते हो। सिर्फ टू में डाल दो, सीसी में डाल के सारे बच्चों को डाल दो, ठीक है, सीसी में डालना है या बीसीसी में डालना है तो जहां भी डालना है सारे बच्चों को डालो, फिर फॉरवर्ड कर दो। तो सिंपली क्या होगा, मैसेज जैसा बना था एज इट इज आपका ईमेल फॉरवर्ड हो जाएगा, ठीक है। रिप्लाई का है कि आप किसी को रिप्लाई दे सकते हो, अगर किसी ने आपसे ईमेल में पूछा, जैसे कि कंपनी वाले होते हैं तो बहुत सारे मैसेज भेजते हैं आपको कि क्या आप इसको सेटिस्फाइड है या फिर आप फीडबैक दो। फीडबैक वाले मैसेज पे आपको क्या करने पड़ते हैं, रिप्लाई करने पड़ते हैं, मतलब क्या है उसका आपको जवाब देना पड़ता है। तो सिंपली आप नीचे आओगे, जब ईमेल पूरा पढ़ लोगे तो उसके नीचे रिप्लाई का ऑप्शन होगा, ठीक है, ऐसा करके साइन भी बना होगा, फॉरवर्ड का ऐसा रिप्लाई का होता है और फॉरवर्ड का कुछ ऐसा रहता है, ठीक है, देखने को मिलेगा, ठीक है। तो रिप्लाई ऐसा सिंगल बना होगा एरो, तो वो होता है रिप्लाई का, तो आप वहां से जाके रिप्लाई कर सकते हो। या फिर होता है कि बहुत सारे लोग ग्रुप में जुड़े होंगे, सबने मैसेज किया, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट मैसेज थे, सबका आपको एक साथ कलेक्टिवली मैसेज आया, ठीक है, ग्रुप से, तो आप या तो रिप्लाई करके एक बंदे को रिप्लाई कर सकते हो, या फिर ऐसा आइकन देखने को मिलेगा, इसका मतलब होता है रिप्लाई ऑल, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, एक एक को ना भेज के एक ही बार सेलेक्ट करो रिप्लाई ऑल, तो सबको एक ही ईमेल चला जाएगा, जो भी ओरिजिनल ईमेल होगा उस पर रिप्लाई चला जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर ठीक है। जैसे कि देख पा रहे हो सैंपल ईमेल है, जैसे ही पढ़ोगे, ठीक है, तो यहाँ पे देख पा रहे हो फॉरवर्ड का है ना, और यहाँ पे क्या है, रिप्लाई का है ना, मैंने बताया था एरो ऐसा बना होता है। तो आप यहाँ से रिप्लाई कर सकते हो, फॉरवर्ड कर सकते हो, अपने मैसेज को फिल्टर कर सकते हो, प्रिंट करना हो प्रिंट कर सकते हो, डिलीट कर लो, या आपको लगता है कि ये मैसेज स्पैम है तो रिपोर्ट कर दो स्पैम, ठीक है, या ट्रांसलेट करना हो ट्रांसलेट कर सकते हो, या कोई कंटेंट हो उसमें तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। चलिए आगे बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है E-banking. E-banking क्या है? इंटरनेट बैंकिंग, ठीक है। तो इंटरनेट बैंकिंग या ऑनलाइन बैंकिंग कह सकते हो। तो ऑनलाइन बैंकिंग आपको क्या करता है, बहुत सारी सुविधा देता है कि आप इजी और सेफ अपने बैंक अकाउंट से कोई भी ट्रांजैक्शन कर सकते हो, ठीक है। और आपको किसी को भी पैसा भेजना हो या पैसा निकासी करना हो, ठीक है, तो आपको बैंक में लंबा लाइन नहीं लगना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपके लिए सुविधा आ गया E-banking का। आप घर बैठे ही अपने E-banking से क्या कर सकते हो, किसी को पैसा ट्रांसफर करना है तो आप अपने आईडी से पैसा को ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। किसी को किसी से पैसा लेना है तो आप उसको अपना क्यूआर कोड या फिर आप अपना यूपीआई आईडी भेज के क्या कर लेते हो, पैसा ले लेते हो, ठीक है। तो ऑनलाइन बैंकिंग क्या क्या इंक्लूड करता है, इंटरनेट बैंकिंग हो गया या फिर मोबाइल बैंकिंग जो आप मोबाइल से करते हो, ठीक है, या फिर एटीएम से जो पैसा निकालते हो वो भी क्या है, एक तरह का ऑनलाइन बैंकिंग है। आप उसमें क्या करते हो, फिजिकली कोई रसीद जमा नहीं करते हो, लाइन में नहीं लगते हो, ठीक है। आप वहां पे अपना पिन डालते हो, कार्ड इंसर्ट करते हो, पिन डालते हो, ठीक है, और फिर अकाउंट से जितना विड्रॉ करना उतना कर लेते हो, ठीक है। या फिर आप डेबिट कार्ड का या क्रेडिट कार्ड का यूज करते हो, तो क्या होता है, इससे इंटरनेट बैंकिंग ही होती है, ठीक है। तो ये सारी सुविधा आपको कौन देता है, इंटरनेट बैंकिंग देता है। चलिए आगे बात कर ले, ठीक है। तो E-banking में क्या क्या करते हो, एनईएफटी करते हो, ठीक है, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर करते हो, आरटीजीएस करते हो, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, ठीक है। और सबसे पॉपुलर अभी क्या चल रहा है, आईएमपीएस, इसी के अंदर है यूपीआई वगैरह, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि एनईएफटी होता है क्या है, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर, ठीक है। तो ये nation wide payment system facilitate करता है आपको कि आप एक से एक दूसरे को क्या कर सकते हो, फंड ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। Nation wise payment system facilitating one to one fund transfer, ठीक है। मतलब एक, एक बार में आप एक को ही फंड ट्रांसफर कर सकते हो। ऐसा नहीं कि एनईएफटी में बहुत लोगों का एड्रेस डाल दो एक साथ चला जाएगा, वैसा नहीं है यूपीआई वाला सिस्टम। एनईएफटी में होता है कि आप एक व्यक्ति हो तो एक को ही फंड ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। तो आपको ये क्या करता है कि इलेक्ट्रॉनिकली फंड ट्रांसफर करता है, ठीक है। तो इससे मतलब नहीं है, ठीक है, कि आपके पास बैंक अकाउंट है या नहीं है, ठीक है। अगर आपके पास बैंक अकाउंट नहीं है फिर भी आप चाहते हो किसी को फंड अपना ट्रांसफर करना है या पैसे भेजना, ठीक है, तो आप क्या करो, सिंपली बैंक में जाओ, ठीक है, उनको कैश डिपॉजिट करो और बोलो कि आप एनईएफटी इनेबल करना चाहते हो, एनईएफटी के थ्रू पैसे को भेजना चाहते हो किसी को भी, ठीक है। तो उसका एड्रेस दो जिसको भी भेजना चाहते हो सेंडर को, तो आप एनईएफटी इनेबल करोगे ब्रांच में to transfer fund using NEFT, ठीक है। तो आपका एनईएफटी इनेबल हो जाएगा। अगर आपके पास खाता है पहले से, अकाउंट है बैंक में, तो आप कहो कि मेरा एनईएफटी इनेबल कर दो। जब एनईएफटी इनेबल हो जाएगा तो आप फंड को इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। अगर आपके पास अकाउंट नहीं बना है तो आप बैंक में सिंपली जाओ, उन्हें बोलना कि मुझे एनईएफटी करना है, पैसे दोगे तो वो एनईएफटी कर देंगे जिन्हें भी करना है, ठीक है।
NEFT stand for national electronic fund transfer, ठीक है। तो एनईएफटी जो है तो किसके द्वारा मेंटेन किया जाता है? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और आरबीआई के द्वारा मेंटेन किया जाता है। तो ये क्या है, बहुत ही सिक्योर प्रोसेस है। लेकिन एनईएफटी का ड्रॉबैक था कि जब आप किसी को फंड ट्रांसफर करते हो तो उसका सेटलमेंट होने में दो घंटे लग जाते थे, अप्रॉक्स दो घंटे टाइम लगते थे। अगर आपने किसी को एनईएफटी के द्वारा अभी फंड ट्रांसफर किया, मान लो कि एक लाख का फंड ट्रांसफर किया, ठीक है, तो आपको दो घंटे वेट करने पड़ते थे ताकि सामने वाला आपको जवाब दे सके कि हाँ मेरे पास फंड पहुंच चुका है, ठीक है। तो इसको इम्प्रोवाइज किया गया, नए नए सिस्टम लाए गए, ठीक है। तो क्या क्या लाए गए आगे देखते हैं हिंदी वाले छात्रों के लिए, ठीक है। मैं एक मिनट रुक जाता हूँ, आप लोग पढ़ लो, ठीक है। नेक्स्ट है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, ठीक है। जैसा कि नाम से, नाम से आपको जाहिर हो रहा है कि रियल टाइम मतलब जैसे ही भेजोगे तुरंत सेटलमेंट हो जाना है, ठीक है। तो रियल टाइम में काम होगा, ठीक है। तो continuous settlement of fund transfer individually and order basis, ठीक है, विदाउट नेटिव। तो मतलब क्या है कि कंटिन्यूअस सेटलमेंट हो जाता है आपका फंड, ठीक है। जैसे कि आपने दो, ठीक है, तो इसका मिनिमम अमाउंट था कि दो लाख से कम आप क्या कर सकते हो, आरटीजीएस नहीं कर सकते हो। तो आपने मान लो कि तीन लाख रुपए किसी को ट्रांसफर किया, ठीक है। जैसे आपका कोई बिजनेस है तो आपके पास हमेशा पैसा आते रहता है, ठीक है। आप चाहते हो कि अब मैं जो भी पैसा आ रहा है अपने अकाउंट में डालूं या फिर अपने मालिक को भेज दूं, ठीक है। आप कहीं के मैनेजर हो, पैसा आ रहा है आपके ऑनलाइन ट्रांजेक्शन, आप चाहते हो कि नहीं मैं मालिक को पैसा साथ के साथ भेजता चला जाऊं, ठीक है। तो आप आरटीजीएस से कर लेना, ठीक है, अगर आप ज्यादा अमाउंट भेजते हो तो। जैसे ही आप फंड भेजोगे साथ के साथ ही, जैसे ही फंड भेजा, क्लिक किया और सामने वाले के पास रिसीव हो जाएगा, मतलब सेम टाइम, कोई भी डिले नहीं होगा, इसलिए इसको बोलते हैं रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, ठीक है। It means processing of instruction at the time they are received rather than at some time later, ठीक है। तो जैसे ही भेजेगा प्रोसेसिंग शुरू हो जाएगी और कुछ सेकेंडों में सामने वाले के पास फंड ट्रांसफर हो जाएगा। जैसा कि पहले होता था एनईएफटी में कि आपको दो घंटे का वेट करना पड़ता था, तो रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट में ऐसा कुछ था नहीं कि आपको दो घंटे वेट करना पड़ेगा, साथ के साथ ही रियल टाइम में ही क्या होता है, फंड सेटल हो जाता है। Fund settlement take place in the book of RBI so they are final and irrevocable, ठीक है। तो जो भी आप फंड ट्रांसफर करते हो वो आरबीआई की किताब में छप जाता है, मतलब क्या है कि आरबीआई उसको नोट कर लेता है कि हाँ आपने अपनी सहमति से इसको ये फंड ट्रांसफर कर दिया, ठीक है। तो जैसे ही आपने फंड ट्रांसफर किया सामने वाले के पास पहुंच गया, तो आप फिर क्लेम नहीं कर सकते हो कि नहीं मुझे भेजना नहीं था, उसको इरिवोक कर दो, मतलब क्या है कि उसको वापस कर दो। तो जैसा कि एनईएफटी में था कि आपको दो घंटे का टाइम मिल रहा है सेटलमेंट होने में, फंड सेटलमेंट होने में, तो आपने मान लो कि फंड भिजवा दिया, पांच मिनट बाद आपको याद आ रहा है कि नहीं मैंने एड्रेस तो गलत बता दी, ठीक है, एनईएफटी जिन्हें भेजना था उनको ना भेज के किसी और को भेज दिया, तो बैंक वाले को कह के क्या करते थे, फंड को रिवोक कर देते थे कि नहीं आप इसको कैंसिल कर दो, तो चीजें कैंसिल हो जाती थी, पैसा नहीं जाता था क्योंकि वो दो घंटे का समय लेता था प्रोसेसिंग।
लेकिन रियल टाइम में ये है कि आरबीआई इसको मेंटेन करता है कि हाँ आपने पूरी सहमति से इसको फंड ट्रांसफर कर दिया। जैसे ही आपने क्लिक किया यहाँ से फंड ट्रांसफर, कुछ सेकेंड हुआ, प्रोसेस हुआ और सेंड हो गया, ठीक है। तो आप इसको फिर वापस नहीं ले सकते हो, ठीक है। जैसे यूपीआई वगैरह में नहीं ले सकते हो, किसी को चला गया तब उससे क्या कह सकते हो, आग्रह कर सकते हो कि आप मेरा फंड दे दो, नहीं देगा तो उसकी मर्जी, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि system is meant for large value transaction, ठीक है। तो ये system large value of transaction के लिए था, ठीक है। तो मिनिमम अमाउंट कितना था, 2 लाख, ठीक है। तो 2 लाख से कम अमाउंट है आपके पास, आप गरीब हो तो आपके लिए ये चीज नहीं थी, आप फिर एनईएफटी से जाओ, ठीक है। उससे भी सुधार करके क्या लाया गया, तो इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम ईसीएस, ठीक है। तो ईसीएस क्या है, अल्टरनेटिव मेथड है इफेक्टिव पेमेंट ट्रांजैक्शन का, ठीक है। In respect of utility bill payment such as telephone bill, electricity bill etc. क्या हुआ कि ये इसलिए लाया गया कि इलेक्ट्रॉनिक्स क्लियरेंस सिस्टम लाया गया कि आप कोई बिल पे करते हो तो आपको क्या चाहिए, क्लियरेंस चाहिए होता है कि हाँ मेरा बिल सेटलमेंट हो गया। तो जैसे पहले होता था कि आपको टेलीफोन बिल्स करना हो या इलेक्ट्रॉनिक्स बिल पे करना हो, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी का या बहुत सारे ऐसे बिल्स होते थे, आपको वाटर का, गैस का बिल पेमेंट करना हो तो आपको क्या करना पड़ता था, लंबी लाइन में कतार में लगना पड़ता था, फॉर्म लेना पड़ता था, फिर उसको साइन करो, सारी चीजें भरो, फिर लाइन में लगो, फिर उनको दो कि हाँ ये सारे पैसे लो, ये लो रसीद, इतने इतने बिल आए थे और आप जमा करो। फिर आप वेट करते थे कि वो स्टेटमेंट को ओके करता था, फिर आपको एक बिल पर्ची काट के देखता था कि हाँ आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो गया। तो उस चीज को खत्म करने के लिए, उस चीज को कम करने के लिए क्या आया, इलेक्ट्रॉनिक्स क्लियरिंग सिस्टम। मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉनिकली क्लियर हो गया आपका बिल, ठीक है। तो इसका यूज आता है कि आप कहीं पे पेमेंट करना हो, जैसे कि बिल पेमेंट, टेलीफोन बिल या इलेक्ट्रिसिटी बिल, तो ऑनलाइन जनरेट हो जाता है। आप उसके वेबसाइट पर जाके या यूपीआई से जाके, आप तो यूपीआई आ गया, पहले उसके वेबसाइट पे जाके आप बिल जनरेट करते थे तो इलेक्ट्रॉनिक बिल जनरेट हो जाता था। फिर जब आप पेमेंट कर देते थे ऑनलाइन, तो ऑनलाइन ही आपका सेटलमेंट होके क्लियरेंस आपको मिल जाता था, ठीक है। Which would obviate the need for issuing and handling paper instrument and thereby facilitate improved customer service by bank, companies, corporation, government department, etc. collecting, receiving the payment. ठीक है, तो पहले फैसिलिटेट करना पड़ता था कागज वाली सिस्टम कि आपको पेपर मैनेज करना पड़ेगा, तो ये काम हेक्टिक हो जाता था किन के लिए, बैंक वालों के लिए भी या कंपनी जो भी है उनके लिए या गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के, जैसे इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट करने गए, ठीक है, तो सारे लोग कतार में लगे हैं तो सबका पर्ची काटते रहो, तो उनके लिए हेक्टिक कार्य होता था। फिर रिसीव करो, फिर उसको एक जगह रखो, तो हेक्टिक कार्य होता था। इनसे निजात पाने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स क्लियरिंग सिस्टम आ गया, ठीक है।
Method of payment transaction like periodic, ठीक है, तो इसका मेथड क्या होता है, ट्रांजैक्शन पीरियोडिक होता है कि जैसे आपको बिल पे करना है, टेलीफोन बिल तो क्या आता है, मंथली आता है तो मंथली होगा, या फिर आप चाहते हो क्वार्टरली करें, हाफ, हाफ ईयरली करें, ठीक है, या ईयरली कर ले, तो जैसे भी आप अपने सुविधा के अनुसार उसको सेट कर सको कि मुझे बिल कब चाहिए, मंथली चाहिए, ठीक है, आप मंथली पेमेंट करना चाहते हो तो मंथली आपका बिल जनरेट कर होके आ जाएगा और आप मंथली पेमेंट कर दो और सेटलमेंट कर लो, ठीक है। या फिर ये ज्यादा यूज आता है कि आपका इंटरेस्ट क्या हुआ वो कैलकुलेट करके आपको मंथली मिल जाता है, आपका सैलरी, पेंशन, कमीशन, ये सब सारी चीजें किससे मेंटेन होती है, तो ईसीएस से ही मेंटेन होती है। बैंक वगैरह इसी से मेंटेन करता है, आपको पीरियोडिकली आपके फंड में ट्रांसफर कर देता है पैसे, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर ले, हिंदी वाले छात्रों के लिए हिंदी में देख लेना। नेक्स्ट है इमीडिएट पेमेंट सर्विस, आईएमपीएस। तो आईएमपीएस क्या करता है कि आपको इंस्टेंट 24/7 सुविधा प्रदान करता है कि आप inter bank electronic fund transfer कर सकते हो। मतलब क्या है, चौबीसों घंटा सातों दिन जब आप चाहो तब अपने फंड को ट्रांसफर कर सकते हो, मोबाइल फोन के मदद से हो या फिर इंटरनेट बैंकिंग के मदद से हो, जिसके भी मदद से आप चाहते हो उससे आप क्या कर सकते हो, 24/7 अपने पेमेंट को सेटलमेंट कर सकते हो, फंड को ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। तो IMPS is an emphatic tool to transfer money instantly within bank across India through the mobile, internet and ATM, which is not only safe but also economical both in financial and non financial perspective, ठीक है। तो क्या हो गया कि आईएमपीएस आपको क्या प्रोवाइड करता है कि आप क्या कर सकते हो, इंस्टेंटली अपने मनी को ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है, सिर्फ बैंक में ही नहीं, ऑल इंडिया, इंडिया में जहां भी आपको फंड ट्रांसफर करना हो, ठीक है। अब तो आप फॉरेन में भी, कंट्री में भी कर सकते हो यूपीआई से, लेकिन आईएमपीएस की मदद से क्या कर सकते हो, ऑल इंडिया जहां भी भेजना हो, जैसे कि आप अभी दिल्ली में हो, आपको कन्याकुमारी में किसी को भेजना हो पेमेंट, ठीक है, रात के 12 बज रहे हैं, आपको पेमेंट जरूरी है, तो आप उस समय भी पेमेंट कर सकते हो, क्योंकि ये 24/7 अवेलेबल है। जैसा हॉस्पिटल अवेलेबल होता था वैसे आपके लिए बैंक भी 24/7 अवेलेबल है, ठीक है। तो आप इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से, एटीएम से जाके फंड ट्रांसफर होता है, तो आप इलेक्ट्रॉनिकली कभी भी किसी को भी भारत में कर सकते हो, ठीक है। और ये क्या है, ये सेफ मेथड है, ठीक है, आपको कैश कैरी करना नहीं पड़ता है, तो आपके लिए तो सेफ है कि कोई आपसे लूटेगा भी नहीं, और इकोनॉमिकल भी है, आपके लिए क्या है, सस्ता भी पड़ता है, क्योंकि आप किसी को जाके पैसा दोगे फिजिकली तो आपको कॉस्टिंग लगेगी कि वहां तक ट्रेवल करना पड़ेगा, और अभी तो आपके फोन में इंटरनेट होता है, आप क्या करते हो, घर बैठे बैठे ही ट्रांसफर कर देते हो फंड, ठीक है। तो आईएमपीएस का फुल फॉर्म क्या है, इमीडिएट पेमेंट सर्विस, ठीक। हिंदी वाले छात्रों के लिए हिंदी में, ठीक है, मैं कुछ सेकंड रुक जाता हूँ कि आप देख लो इसे।
ठीक है, ये है previous year one liner question. ठीक है, तो कुछ क्वेश्चन है जिसको आपको पीडीएफ मिल जाएगी, और पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन लिंक में जाना वीडियो के, वहाँ से Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, तो वन लाइनर फॉर्म में है, तो आप इसको एक बार गो थ्रू हो जाना। ठीक है, अभी हम चलते हैं क्वेश्चन आंसर के सेशन पे। ठीक है, 19 क्वेश्चन है, तो वन लाइनर आपको हेल्पफुल होता है कि आपको रिवीजन करने में बनता है साथ के साथ। ठीक है, तो आइए क्वेश्चन आंसर के सेशन पे आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि which among the following is an area of email that is short description of message. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा ईमेल का एक क्षेत्र है जो संदेश का संक्षिप्त विवरण है? ठीक है, क्या है सब्जेक्ट, सीसी, बीसीसी, अटैचमेंट। ठीक है, तो क्या है कि ईमेल का वो कौन सा शॉर्ट डिस्क्रिप्शन होता है, ठीक है, क्या यूज करते हैं छोटा डिस्क्रिप्शन देने का कि मेरा पूरा ईमेल किस चीज पे बेस्ड है। ठीक है, तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो जैसे आप लेटर लिखते थे, ठीक है, तो पूरा लेटर पढ़ने से पहले क्या करते थे लोग, सब्जेक्ट पढ़ते थे आपके प्रिंसिपल या आपके क्लास टीचर। तो सब्जेक्ट बताता है कि आपका ईमेल मेन मुद्दा क्या कंटेंट करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है which of the following is always a part of email address. ठीक है, तो निम्नलिखित में से कौन सा हमेशा ईमेल पते का हिस्सा होता है जिसके बिना ईमेल एड्रेस इनकम्प्लीट है? पीरियड, डॉट, एट साइन, ठीक है, स्पेस, अंडरस्कोर, कौन सा है सबसे जरूरी? तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, क्योंकि सबके पास ईमेल एड्रेस होगा। तो क्या लगा होता है, एट द रेट साइन लगा होता है। कुछ भी करो उसके बाद एट द रेट लगा होता है, फिर आपका डोमेन नेम होता है जिसका भी है जीमेल डॉट कॉम, ठीक है, डोमेन सर्वर नेम होता है। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है which one of the following is not an email service provider. निम्नलिखित में से कौन सा एक ईमेल सेवा प्रदाता नहीं है, कौन ईमेल सर्विस प्रोवाइड नहीं करता है? Hotmail, Gmail, Bing, Yahoo mail. अगर आपने कल की क्लास देखी होगी तो बड़ी आसानी से कर दोगे आंसर। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही आंसर कर दिया हो। तो बिंज क्या है, आपको कल ही बताया था कि ये सर्च इंजन है, ठीक है। हॉटमेल, जीमेल, याहू मेल, ये सब आपका क्या है, ईमेल सर्विस प्रोवाइडर है। चलिए नेक्स्ट बात करें। नेक्स्ट है which of the following fields of an email hides the identity of the recipient. ठीक है, ईमेल का निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र प्राप्तकर्ताओं की पहचान छुपाता है? ठीक है, टू, फ्रॉम, सीसी, बीसीसी। मैंने बताया कि गर्लफ्रेंड से आप छुपाओगे तो गर्लफ्रेंड को किसमें रखोगे।
ठीक है, तो किसी से आप कोई भी चीज छुपाते हो तो उसको क्या करते हो, अंधकार में रखते हो, ठीक है। तो वैसे ही है क्या BCC, blind carbon copy, carbon copy तो दे रहे हो लेकिन क्या कर रहे हो, उससे छुपा रहे हो। क्या डिटेल छुपा रहे हो, तो किसकी आइडेंटिटी है, ठीक है, आप आइडेंटिटी छुपा रहे हो कि किस किस को आपने ईमेल भेजा है। चलिए नेक्स्ट है junk email is also called, ठीक है, जो जंक ईमेल होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, crap, spoof, sniffer, script, spam, ठीक है। जो कचरा होता है, जंक होता है, उसको कहाँ भेजते हो, फटाक से आंसर करना। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया। तो उसको कहाँ भेज देते हो, कोई भी जंक फाइल होता है तो आप उसको कहाँ भेजते हो, स्पैम फोल्डर में भेज देते हो, ठीक है। क्या तो किया कि ये क्या हो गया, स्पैम है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि which of the following elements are used in an email to express emotions और फीलिंग क्लियरली, ठीक है, भावनाओं या भावनाओं को स्पष्ट रूप से व्यक्त करने के लिए ईमेल में निम्नलिखित में से किस तत्व का उपयोग किया जाता है? Acronyms, abbreviation, rich text, emoticons और स्माइली, ठीक है। अगर आपको गर्लफ्रेंड को मैसेज भेजना है तो कैसे आप फीलिंग को और भी अच्छा एक्सप्रेस कर सकते हो, हिंट आपके स्क्रीन पे है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो कैसे और भी अच्छा बना सकते हो, मैंने आपको बताया था कि ईमेल में क्या क्या इंक्लूड कर सकते हो, तो इमोटिकॉन्स और, और स्माइलीज, ठीक है, देख पा रहे होंगे ये सब क्या है, ये स्माइली है, ये इमोटिकॉन्स है, ठीक है। तो कितना अच्छा लग रहा है देखने में, तो आप अपने ईमेल को और भी अच्छा बना सकते हो इनका यूज करके। नेक्स्ट है if you receive an email from someone you don't know what should you do. यदि आपको किसी ऐसे व्यक्ति से ईमेल प्राप्त होता है जिसे आप नहीं जानते हैं तो आप क्या करना चाहिए, तो आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। Forward it to the police immediately, तुरंत पुलिस को क्या कर दो, फॉरवर्ड कर दो कि नहीं नहीं मैं तो इसको जानता ही नहीं, मेरे पास ईमेल आया, चलो पुलिस का नंबर रखा है उसको ही ईमेल कर देता हूँ, ठीक है। या फिर delete it without opening it, या फिर करो क्या कि नहीं यार मैं तो जानता ही नहीं क्या भेजा होगा नहीं भेजा होगा, चलो डिलीट करते हैं, रफा दफा करो। Open it and respond to them saying you don't know them, आप उसको खोलो फिर उसको रिप्लाई करो क्या रे कौन हो भाई, क्या क्यों मैसेज भेजा है, ठीक है। जैसे आपने वो मीम्स देखा होगा, कहाँ लगाया फोन, ठीक है, ऐसा ही वाला कि आप कौन हो, क्यों कर रहे हो, क्या मैं आपको जानता हूँ, ऐसे आप भेज सकते हो। या फिर आप रिप्लाई कर सकते हो और पूछ सकते हो क्या कि देयर पर्सनल इंफॉर्मेशन, ठीक है, कि आप कौन हो भाई, क्यों भेजे हो, कहाँ से भेजे हो, ठीक है, ये पूछ सकते हो। तो आपको आंसर करना है कि आप करोगे क्या, ठीक है। फटाक से आंसर करो अपनी सोच समझ से।
इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर किया होगा, किसी ने गलत आंसर नहीं किया होगा, भावनाओं में नहीं बहे होंगे, ठीक है। तो पुलिस को नहीं भेजना है भावनाओं में बह के, क्या करना है, चुपचाप उसको डिलीट कर देना है विदाउट ओपन किए। नहीं तो क्या करेगा, पुलिस आपके पास आएगा, बोलेगा कि आपके पास ऑप्शन था, आप डिलीट कर सकते थे, ठीक है, खामखा हमें भेज रहे हो, परेशान कर रहे हो। In relation to email what does I map mean, ठीक है, ईमेल के संबंध में आई मैप का क्या अर्थ है, ठीक है। तो पी से समझ लो कि प्रोटोकॉल ही है, ठीक है। तो क्या है, intranet medium access protocol, internet medium access protocol, internet message access protocol, intranet message access policy, ठीक है। तो ईमेल में क्या भेजते हो आप, मैसेज ही भेजते हो, तो फटाक से करो आंसर। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो क्या करते हो आप, इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल होता है, ठीक है। क्योंकि आप ईमेल में क्या भेजते हो, मैसेज भेजते हो, किसके माध्यम से, इंटरनेट से, ठीक है। तो उसके लिए भी तो कोई प्रोटोकॉल होना चाहिए, ठीक है। तो वही होगा इंटरनेट मैसेज प्रोटोकॉल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है जीमेल बिलोंग्स टू, जीमेल का संबंध किससे है, ठीक है। ग्रेट मेल से, याहू मेल से, गूगल मेल से, गॉफर मेल से, ठीक है। तो जी आपको पता होगा कि किसका है फुल फॉर्म। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा। तो क्या होता है जीमेल का फुल फॉर्म, जी मतलब क्या होता है, गॉफर तो नहीं होता, ग्रेट तो नहीं होता, क्या होता है, गूगल होता है। तो क्या होगा, गूगल मेल होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करें। नेक्स्ट है storage area for email message is called, ठीक है। ईमेल संदेशों के भंडारण क्षेत्र को कहा जाता है, कहाँ पे आप मैसेज को सेव करोगे, ठीक है। Folder, file, mail box, directory, बहुत इजी है, सबका सही होना चाहिए आंसर। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा। तो ईमेल को कहाँ करोगे, मेल बॉक्स में ही सेव करके रखोगे, ठीक है। इसका स्टोरेज कहाँ होगा, मेल बॉक्स में। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर से जरूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों में क्लास को शेयर कर दे जिन्हें ईमेल्स के बारे में पढ़ना है डिटेल में, इंटरनेट बैंकिंग के बारे में पढ़ना है या फिर इंटरनेट के बारे में पढ़ना है, कंप्यूटर के सारी चीजें जानकारी चाहिए तो कंप्यूटर के प्लेलिस्ट को शेयर कर दो, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।